आरेसेस प्रमुक डॉक्टर मोहन भागवत ने कल विजय दश्मी के अवसर पर हिंदू मुस्लीम जनसंख्या नियंतरन और बेरोजगारी के मसले पर अपने विचार रखे हमें उनके संबोधन के मुख्यांशों को सुनना चाहिए सुनिए उन्होंने क्या कहा जो न दुख को दुख मन में मानता धूल सुख की खोज की न चानता मोह आकर शन भरे इस विश्व में राह अपने धेय की पहचानता दूसरों के दुख को दूर करना उसके लिए विश्व भी पीना जिसको स्विकार है ऐसे व्यक्ति को भी साधना के द्वारा शक्ति का अरजन करना पड़ता है क्योंकि साधना ही मुक्ति का शुभद्वार है शक्ति भी तो शान्ति का ही आधार है क्योंकि संपूर्ण समाज को संगटित करना है तो समाज तो दोनों से बनता है हमारे यहां यह दुरुष्टी है पुरुष श्रेष्ट की महिला श्रेष्ट है ऐसा वाद हम नहीं करते क्योंकि हम यह जानते है कि दोनों के बिना समाज नहीं बनता दोनों के बिना सुर्ष्टी नहीं होती यह दोनों परस्पर पूरक है यह हमारी भारतिय दुर्ष्टी है दोनों का काम है और दोनों का काम परस्पर पूरक है इसलिए व्यक्ति निर्माना का काम करने हमाली शाखा है तो संगह की अलग राष्ट्र सिविका समीति की अलग महिलाओं के लिए उनकी चलती है पुरुषों के लिए हमारी चलती है लेकिन समाज के बाकी सारे कामों में पुरुष महला एकत्र मिलकर काम करते है यह चलते आ रहा है बार-बार समाज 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 यह मैं क्यों कह रहा हूँ सरकार को उसके दाइतों से मुक्त करना मैं नहीं चाहता हूँ और हमको मुक्त नहीं करना है उसको पर नदर रखनी है ठीक करते हैं इसको अपने दाइतों को पूरा जनता का यही काम है परन्तु वो अपना दाइतों पूरा करेंगे तो भी अगर समाज नहीं करता तो उनकी बातों का यश नहीं आने वाला क्योंकि सब बातों का कारण समाज है उस समाज में ये परिवर्तन लाना पड़ेगा समाज बड़ा विचाल है कुछ लोग उससे भी डरते इतनी बड़ी जनसंख्या है पहले उसको कम करो नहीं तो कुछ नहीं होगा ये वाक्या पूरुन सत्य नहीं है ये बात सही है जनसंख्या जितनी ज़्यादा उतना बहुत ज़्यादा लिकिन यहीं एक बात नहीं है क्योंकि जनसंख्या जैसे एक बोच के रूप में देखी जा सकती है वैसे जनसंख्या का ठीक से उपयोग किया तो एक साधन बनता है एसेट बनता है आज अपनी इतनी जादा जैनसंक्या है तो जैसे उसका वरनन बोच के रूप में हो सकता है वैसे हम ये भी कह सकते है कि हम आज demographic dividend की स्थिती में है 57 करोड युवाओं की संक्या किसी दुनिया के देश में नहीं है चीन हमारा पडोसी बुड़ा हो चुका है हम जवान रेने वाले 30 साल तक जनसंक्या का विचार दोनों रोप से हो सकता है वो एक साधन भी है और एक परिस्थिती में विचार करता है तो एक बात लगती है दूसरे परिस्थिती में विचार करता है दूसरी बात लगती है चीन की इतनी जादा जनसंख्या थी उनको बोज लगने लगा उनोंने एक परिवार में एक संतान और बाद में नहीं संतान ऐसी नीती अपना ही बड़े कड़े प्रयास से उनोंने उसको लागू किया हमको भी विचार करना पड़े जा हमारा देश पचास वर्षों के बाद कितने लोगों को खिला सकता है उस समय समाज में काम करने वालों की कितनी संक्या चाहिए काम न कर सकने वाले उस समय कितने रहेंगे आज के 57 प्रतिशत युवा पचास साल के बाद काम करने की स्थिति में रहेंगे क्या अपने देश का परियावर और कितने लोगों को खिला सकता है कितने लोगों को जहल सकता है इतने लोगों के शिक्षा की स्वास्ता की क्या विवस्ताम कर सकेंगे इतने लोग काम करेंगे, रहेंगे भी, क्या-क्या करना पड़ेगा? और किवल देश का प्रश्ण नहीं है, जनमदात्री तो माता होती है, वहमारी मातरुशक्ति का सशक्ति करन हमने कितना किया है, उनका स्वास्थ्य कैसा है, उनको, उनकी इच्छा क्या है, उनकी आवश्यक्ता क्या है परिवार की भी आवश्यक्ता होती है परिवार का भी विचार क्या है ये एक समग्र विचार करके एक नीती बनानी पड़ती है हमने इसी नीती बनाई कुछ वरश पूर हुआ भरत सरकार ने बनाई और 2.1 हमने उसको इतनी अच्छी तरह लागू किया दुनिया को भी यह उम्मीद नहीं थी वह आश्चेरे कर रही है उससे भी नीचे हम आ गए दो तक लेकिन बहुत नीचे आना भी गडबड होता है क्योंकि घर के बच्चों को समाजिक व्यवार का प्रशिक्षन परिवार में मिलता है परिवार में संख्या चाहिए चलिए अब आगे बढ़ते हैं नौशकार मैं हूँ राजकुमा चौधरी और आप देख रहे हैं चेतना मंच आज हम लोग बात करेंगे विजे दश्मी के अवसर पर राष्टे स्वयम सेवक संग के प्रमुक मोहन भागवत ने किस तरीके से चीजों को किलियर करने का प्र अल्प संख्यकों के लिए कहीं कोई खत्रा नहीं है ना तो हिंदों से और ना ही उनके संग्ठन यानी RSS से ऐसा कोई वक्तव्य इसलिए आवश्यक था क्योंकि पिछले कुछ समय से ये वातावन बनाया जा रहा है कि मुस्लिम असुरक्षित महसूस कर रहे हैं चन्दिनों पहले इस बात को मुस्लिम समाज के पांच प्रमुख लोगों ने तब दोराया भी था जब उन्होंने दिल्ली में संग्प्रमुख से भेट की थी तब से इन लोगों की ओर से ये बार बार रेखांकित किया जा रहा है तब प्रमुख से उनकी मुलाकात का मुख्योदेश उन्हें अपनी इस चिंता से अवगत कराता था कि मुस्लिम समाज खुद को असुरक्षित महसूस कर रहा है ये और कुछ नहीं इस तरह का एक काल्पनिक भै पैदा करने की कोशिश है कि मुस्लिम समाज खत्रे में है क्या ये विचित्र नहीं है कि देश के अन्य अल्प संक्यक समुओं की ओर से तो ऐसी कहीं कोई बात सुनने को नहीं मिलती कि वे स्वें को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं लेकि सबसे बड़े अल्प संक्यक समुदाय यानि मुस्लिम समाज के कई निता धर्म गुरू और अन्य परतिनिदी यही सिद्ध करने में जुटे हुए हैं कि मुसलमान डरा हुआ है यह ना तो एक किस्म की सरारत है बलकि सच से मुहू मोडने की कोशिश भी मुसलिम अपने को असुरक्षित महसूस कर रहे हैं यह बात इसलिए गले नहीं उतर सकती क्योंकि हाल के समय में तेश ने यह अच्छी तरह देखा है कि नागिकता संसोधन कानून हिजाब मामला ग्यान व्यापी और नुपुर सर्मा प्रकरण में मुसलिम समाज के एक वर्क की ओर से कैसी उग्र और हिंसक प्रतिक्रियां व्यक्त की गई क्या ये प्रतिक्रिया ऐसे लोगों की हो सकती है जो खुद को अस्वक्छित मान रहे हों उनकी अंदेखी नहीं की जा सकती कि सब बेसमाज की चित्त करने वाली इस प्रतिक्रिया पर वे सब लोग मौन ही अधिक रहे जो यहे परिचाईत करने में लगे हुए हैं कि मुसल्मान तो डरे हुए हैं RSS के पदादिकारियां और मुसलिम समाज के प्रतिरिदियों के बीच समवाद में कोई हर्ज नहीं लेकिन वे इस जूट के साहरे नहीं होना चाहिए कि मुसल्मान भेभी थे या उनकी अंदेकी हो रही है ये अच्छा हुआ कि संग पर मुखने इस खोकली धारना को खारिज कर दिया मुसल्मान असुरक्चा के साहे में जी रहे हैं क्योंकि सच को किनारे रखकर किया जाने वाला कोई भी समवाद समस्याओं के समाधान में सायक नहीं हो सकता एक तो इतने बड़े समुदाय की अंदे की संभव नहीं है दूसरे तथे यही बताते हैं कि मुस्लिम समुदाय के कल्यान के लिए केंद्र और राजी सरकारों की ओर से कई उपाय किये जा रहे है मुस्लिम समाध उनसे लाभानवित भी हो रहा है आज के इस एपसोड में इतना ही हमारी टीम को दीजिए इजाज़त शुक्रिया कि अग्याओं अग्याओं